Hello friends, welcome back to Unicorn Academy. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं jee mains 2021, neet 2021 and cbse board exam class 12th के बारे में। उन तीनों ही एग्जाम के exam date के बारे में बात करेंगे कि कब जो है exam date हो सकता है इन तीनों ही एग्जाम का, एंड तीनों ही एग्जाम के डेट्स में क्या रिलेशन रह सकता है। एंड then हम लोग बात करेंगे कि application form jee mains जनवरी का कब रिलीज किया जा सकता है। एंड एट लास्ट हम लोग बात करने वाले हैं 75% क्राइटेरिया पे लेटेस्ट अपडेट जो है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। एंड एक सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगा जिनका भी 75% से कम था पिछले बार, उनको भी क्या करना चाहिए। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है आपके लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो आपके सामने एक स्क्रीन दिख रहा होगा, उस पर आर्टिकल आप देख सकते हैं, रिपब्लिक टीवी का आर्टिकल है, JEE main 2021 registration date may be deferred. इसका सीधा सीधा मतलब है कि चांसेस ये है कि JEE main 2021 जनवरी सेशन जो है उसको पोस्टपोन जो है वो किया जा सकता है। एंड ये भी चांसेस है कि जो अप्रैल वाला जो एग्जाम होने वाला है उसको भी पोस्टपोन किया जाए ड्यू टू cbse. जैसा कि मैंने ऑलरेडी आपको कल के वीडियो में बताया था कि cbse के dates and JEE and NEET के डेट्स में क्या रिलेशन है, उस पर विनीत जोशी ने क्या कहा है जो कि NTA के डायरेक्टर है। तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो आप देख सकते हो, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो cbse के एग्जाम डेट्स हैं उसमें क्या चेंजेस आ सकते हैं, क्या पोस्टपोन किया जा सकता है एंड उसकी वजह से क्या jee mains के डेट्स में चेंजेस आ सकते हैं। तो ये तो रिपब्लिक टीवी का आर्टिकल है, इसमें आप देख सकते हैं कि JEE main 2021 registration date for January session में फेस अ delay. तो इसमें चांसेस बताया जा रहा है and there have been no official updates regarding the exam yet. तो अभी तक ऑफिशियल अपडेट जो है वो नहीं आया है, लेकिन जैसा कि मैंने आपको कल पिछले वीडियो में बताया था कि cbse के exam date पे डिपेंड करेगा JEE main and NEET का exam date, उसी के, उसी को आगे ले जाते हुए, उस बात को आगे ले जाते हुए मैं आपको बताऊंगा कि क्या जो है, क्या रिलेटेड उसका अपडेट आया है जो कि आपको बता सकता है कि जो एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन होगा कि नहीं होगा। तो उसके रिलेटेड जी न्यूज़ ने एक आर्टिकल रिलीज़ किया है, उससे आपको पता चलेगा क्या cbse का एग्ज़ाम पोस्टपोन होने वाला है। तो चलिए जी न्यूज़ के आर्टिकल को पढ़ते हैं। तो ये जो जी न्यूज़ का आर्टिकल है वो देख सकते हैं आप कि cbse to postpone class 10 and 12 board exams like Maharashtra and Gujarat boards. Latest, latest updates students need to know. मतलब cbse जो है वो class 10th and class 12th board exams जो है वो पोस्टपोन करवा सकती है, जैसा कि महाराष्ट्र एंड गुजरात बोर्ड ने कर दिया है ऑलरेडी। उन्होंने पोस्टपोन कर दिया है, जो कि वो मार्च में लेते थे वो अब मई में लेने वाले हैं। तो उन्होंने 2 महीने पोस्टपोन कर दिया है बोर्ड एग्जाम को। तो क्या cbse भी अपना एग्जाम जो है पोस्टपोन कर सकती है? तो उसके बारे में जी न्यूज़ ने एक आर्टिकल है, ये जो आर्टिकल आपके सामने देख सकते हैं। तो एंड मैं आपको उसके बाद ये रिलेशन भी बताऊंगा कि अगर cbse exam date postpone करती है तो क्या NTA जो है वो jee mains and neet का exam date postpone करवा सकती है। तो जैसा कि पिछले साल अगर कोरोना नहीं था तो उसमें cbse जो है वो 15 फेब से 30 मार्च तक उन्होंने पेपर लिया था एंड इस टाइम पे जो है उन्होंने application form मतलब रजिस्ट्रेशन डेट्स जो है मतलब डेट बता दिया था, शेड्यूल बता दिया था cbse एग्ज़ाम का। लेकिन अभी तक जो है वो उन्होंने ये नहीं बताया कि शेड्यूल क्या होने वाला है, डेट क्या होने वाला है। लेकिन इस आर्टिकल में जैसा आप पढ़ सकते हैं कि date sheet for CBSE class 10 12 board exams is usually released in December and it remains to be seen whether CBSE would do same this year too. In 2019, CBSE had released the date sheet in early November as it had announced the decision to prepone the board exam. This year, CBSE is yet to make any announcement regarding the release of date sheet for 2021 board exams. मतलब अभी तक उन्होंने रिलीज जो है वो नहीं किया है। लेकिन sources claim that many students and parents want the CBSE to postpone the exams till May due to coronavirus outbreak. तो बहुत सारे स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स चाहते हैं कि मई तक पोस्टपोन कर दिया जाए कोरोना वायरस की वजह से, जैसा कि महाराष्ट्र एंड गुजरात, गुजरात बोर्ड ने कर दिया already. It is likely that the decision taken by Maharashtra and Gujarat boards would force the CBSE to take a similar decision and make an announcement soon. The CBSE had recently released the latest sample papers. तो उन्होंने सैंपल पेपर जो है जारी किया जिससे आपको पता चलेगा कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो मेन पॉइंट पे चलते हैं कि in July CBSE slash the syllabus for the CBSE academic session by 30%. तो 30% उन्होंने ऑलरेडी जो है वो रिड्यूस कर दिया है cbse का syllabus and it is expected that CBSE might further reduce the syllabus for upcoming CBSE board exams. तो वो और भी जो है वो रिड्यूस कर सकते हैं सिलेबस, इसके चांसेस हैं। लेकिन जो मेन पॉइंट है इस वीडियो का उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि several media reports have claimed that the CBSE is likely to release class 12 date sheet 2021 और CBSE time table 2021 in few days. मतलब कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि cbse 2021 का exam date जो शेड्यूल है वो आउट हो जाएगा एंड उससे आपको पता चल जाएगा कि क्या jee mains and neet जो है वो पोस्टपोन हो सकता है। जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि अगर cbse अपना exam date postpone करेगी देन विनीत जोशी जो कि NTA के डायरेक्टर हैं उन्होंने कहा था कि वो भी पोस्टपोन जो है वो कर सकते हैं। तो इसी हफ्ते कुछ ही दिन में cbse डिसीजन ले लेगी शेड्यूल के रिलेटेड एंड देन NTA जो वो application form रिलीज कर देगी। तो इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहता था कि application form जो वो कब रिलीज कर सकती है NTA, क्योंकि cbse अब जो डिसीजन लेने वाली है शेड्यूल पे तो NTA के डायरेक्टर jee mains और neet का जो है वो भी डेट बता देंगे कि पोस्टपोन होगा कि नहीं होगा एंड application form भी रिलीज कर देंगे। तो आगे बढ़ते हैं वीडियो में एंड मैं आपको 75% क्राइटेरिया पे अपडेट दूंगा। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं कि जो आगे हम वीडियो में बताने वाले हैं वो उन स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल है जो कि पिछले बार जिन्होंने एग्जाम दिया था cbse का, जिनका 75% नहीं आया है, तो उनके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। तो जिनका भी ये प्रॉब्लम नहीं है तो वीडियो जो है वो छोड़ सकते हैं क्योंकि उनका जो है वो टाइम वेस्ट होगा। लेकिन जिन स्टूडेंट्स का 75% से कम है वो वीडियो को कंटिन्यू रखें क्योंकि उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन जो है वो होने वाला है।
तो फ्रेंड्स 75% क्राइटेरिया की अगर बात करें तो मोस्ट चांसेस, मतलब मोस्ट प्रोबेबली यही होने वाला है कि 75% क्राइटेरिया को इस साल के लिए भी हटा दिया जाएगा। मतलब जो 75% क्राइटेरिया जो ज़रूरी है 75% cbse बोर्ड में लाना, वो हटाया जा सकता है ड्यू टू कोरोना इस साल भी, जैसा कि पिछले साल हुआ था। लेकिन अगर नहीं हटाया गया तो, तो ऐसे क्वेश्चन जो है बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट सेक्शन में भी लिखा था कि उनका 75% से थोड़ा सा कम है, तो क्या वो अप्रैल के लिए अटैम्प्ट जो है वो उसका प्रिपरेशन चालू कर सकते हैं या फिर उनको फिर से reexamination जो होता है वो देना चाहिए। तो इसमें हम आपको अपना सजेशन देने वाले हैं एंड लेकिन फाइनल डिसीजन जो वो आपका ही होगा, आप अपने मर्जी से उसको डिसाइड कर सकते हैं। तो 75% पे अभी तक कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आने वाला है, ये जो हम आपको बताने वाले हैं ये हमारा सजेशन जो है वो रहने वाला है। तो जिनका भी 75% से ज़्यादा आया था पिछले साल उनके लिए तो कोई चिंता की बात है नहीं, लेकिन जिनका 75% से कम आया था उनको क्या करना चाहिए, उनको reexamination देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। तो मेरे हिसाब से, हमारी टीम के हिसाब से यही रहेगा कि आपको reexamination के लिए अप्लाई जो है वो कर देना चाहिए, रजिस्टर कर देना चाहिए। अभी आपके पास फॉर्म्स होंगे या फिर आने वाले होंगे reexamination के, तो मेरे हिसाब से ट्वेल्थ बोर्ड का जो reexamination होने वाला है, जो भी ड्रॉपर्स हैं जो इन्होंने इस साल जिन्होंने ड्रॉप लिया है jee mains 2021 ड्रॉप लेके देने वाले हैं, अगर उनका 75% से कम है तो उनको reexamination के लिए अप्लाई करना चाहिए। भले ही बाद में ये न्यूज़ आ जाए कि 75% क्राइटेरिया जो वो हटा दिया गया, चाहे हटाया जाए या नहीं हटाया जाए, उससे आपको कोई भी लॉस नहीं होगा। लेकिन अगर नहीं हटाया गया एंड आपने reexamination के लिए भी अप्लाई नहीं किया तो उससे आपको बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा। इसलिए हमारी सलाह ये रहेगी कि आप reexamination के लिए अभी अप्लाई कर दें। एंड चार्जेस जो है जो लग सकता है आपको उसका भी मैंने स्क्रीन पे दे दिया, आप देख सकते हैं। लेकिन ये जो, जो जितने भी चार्जेस लगने वाले हैं 300, 400, ये आपको reexamination के लिए अप्लाई कर देना चाहिए, क्योंकि आपको बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहिए। 300 टू 400 आप स्पेंड कीजिए, लेकिन रिस्क बिल्कुल भी मत लीजिए, क्योंकि ये आपके फ्यूचर का सवाल है। तो हमारा सजेशन यही रहेगा कि आपको reexamination के लिए अप्लाई करना चाहिए जिनका भी 75% से कम है, तो इररिस्पेक्टिव ऑफ जो भी डिसीजन लिया जाए। एंड बहुत जल्दी ये NTA अनाउंस कर देगा कि 75% क्राइटेरिया जो वो हटाया गया है कि नहीं हटाया गया है, लेकिन उससे पहले हमारी सलाह ये रहेगी कि आपको जो है reexamination के लिए अप्लाई कर देना चाहिए। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही हमारे वीडियोस को एंजॉय करते रहिए एंड jee mains 2021 के रिलेटेड कोई भी अपडेट मिस ना करें।